नमस्कार, स्वागत है आपका R9TV में और मैं हूं ऋतु बिष्ट। बड़ी खबर आपको बता दें जहां पर congress के नेता ahmedpatel के बेटे फैजल पटेल की मुश्किलें यहां पर बढ़ चली हैं एक बार फिर से। जी हां, आपको बता दें कि sterlingbiotechcase में प्रवर्तन निदेशालय ने नोटिस यहां पर फैजल पटेल को दिया था, जिसमें आज एक बार फिर से फैजल पटेल से पूछताछ यहां पर ed करने वाली है। हालांकि इससे पहले 3 बार उनसे पूछताछ हालांकि हो ही चुकी है। तो आपको बता दें कि इस केस में न सिर्फ उनके बेटे का नाम है, बल्कि इस केस में कहा जा रहा था कि ahmedpatel के जो दामाद है उनसे भी पूछताछ यहां पर हो चुकी है। तो आपको बता दें कि gujarat की फार्मास्यूटिकल कंपनी है स्टर्लिंग बायोटेक और ed ने स्टर्लिंग बायोटेक धोखाधड़ी मामले में संपत्ति जब्त की और 9,000 करोड़ से ज्यादा की संपत्ति बताई जा रही है जो कि जब्त की गई है। तो जून में प्रवर्तन निदेशालय ने स्टर्लिंग बायोटेक धोखाधड़ी मामले में 9,000 करोड़ से अधिक की संपत्ति जो है वो जब्त की है। वही स्टर्लिंग बायोटेक gujarat की एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है और इस कंपनी पर आरोप है कि 14,500 करोड़ रुपए का फ्रॉड किया गया है। तो वहीं सीबीआई ने अक्टूबर 2017 में स्टर्लिंग बायोटेक के निदेशकों नितिन संदेसरा, चेतन संदेसरा और दीप्ति संदेसरा के खिलाफ 5,338 करोड़ रुपए के फ्रॉड का केस भी दर्ज किया था। तो इसी के आधार पर ed ने मामला दर्ज कर लिया है। मुश्किलें लेकिन अगर इस केस को लेकर पूरी बता दें तो इस केस को लेकर जो मुश्किलें हैं वो सीधे यहां पर फैजल पटेल की बनी हुई हैं। लेकिन अब देखना होगा कि जिस तरह से एक बार फिर से ed के सामने फैजल पटेल यहां पर पेश हो रहे हैं तो सवाल जवाब किस तरह के किए जाएंगे, देखना होगा कि मुश्किलें उनकी क्या इस पूछताछ के बाद कम हो पाती हैं या फिर नहीं। ज्यादा अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहिए R9TV के साथ।